एक गाउ में एक अमीर आदमी रहता था वो बहुत कंजूस था उसके पास काफी स्वर्ण मोहरे थे उसने उन स्वर्णों मोहरों को एक गड़े में रखकर घर के पिछवाडे में गड़े में छुपा कर रखा था रोज आधी रात को उठकर वो कंजूस आदमी स्वर्ण मोहरे ठीक है या नहीं ये देखने पिछवाडे में जाता था चलो देख लेते हैं मेरी स्वर्ण मोहरे ठीक से है या नहीं एक दो तीन चार पांच छे और ये रही सहस्त्र रोज आधी रात को उठकर उन स्वर्ण मोहरे के गिंती करते रहना ये उस कंजूस आदमी का दिन क्रम था चलो चलो देख लेते हैं एक दो तीन चार पांच हजार है हजार एक दिन किसी कारण उस कंजूस आदमी के पडोसी उसके पास चले आए और उससे कहने लगे मेरे बेटे को शिक्षा पाने के लिए शहर में भेजने की इच्छा है परन्तु उसके लिए जो पैसे चाहिए वो इस वक्त मेरे पास नहीं है आप अगर मेरी मदद करेंगे तो बड़ी महरबानी होगी अरे अरे ये वारे वा नहीं नहीं ऐसा नहीं है जी मतलब मेरे पास पैसा आने के बाद आपका पैसा लोटा तूँगा कैसी रे तुम्हारी हिम्मत औरों के पैसे पर मजा मारते हो शरम नहीं आती चलो एक पैसा भी नहीं मिलेगा तुम्हें बड़ा आया है बच्चे को पढ़ाने वाला बच्चे को पढ़ा नहीं तो मत पढ़ा मुझे क्या चलो चलते बना यह हसे पडोसी को हकालने के बाद वो कंजूस आदमी उस राद स्वर्ण मोहरों को गिनने के लिए फिर से पिछवाडे में आ गया चलो चलो देखते हैं मेरी स्वर्ण मोहरों की गिन्ति करते समय पिछवाडे में ही छुपे चोर ने उस कंजूस आदमी को देख लिया चोर मन ही मन में बड़ा खुश हो गया 998, 999 और सहस्त्र वा, आज भी मोहरे वैसी ही है कंजूस आदमी घर के अंदर चले जाने के बाद उस चोर ने घड़े के अंदर से सारे स्वर्ण मोहरे निकादें लिए और फिर उसने उस घड़े में पत्थर रख दिये और वो चोर आराम से निकल गया दूसरी रात को कंजूस महदय अपने स्वार्ण महरों के गिंती करने के लिए पिछवाडे में आ गया चलो देख लेते हैं मुहरे कहा है पत्थर यह यह इसे कैसे आए अरे मैं लुट गया मैं बर्बाद हो गया मैं बर्बाद हो गया मैं बर्बाद हो गया मेरी स्वार्ण मोरों की चोरी हो गई रे मर गया रे मर गया रे मर गया रे अजी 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 सुनते हैं अजी हमारे पड़ों से चिला रहे हैं जोर जोर से अजी क्या हुआ देखिए तो सही चलिए रुको मैं भी देख क्या दा हूं क्यों जी? क्या हुआ? क्या हुआ आपको? क्या हुआ? क्या हुआ? मैं मर गए बरबार हो गया अरे पर हुआ क्या? क्या? चार साल मैं इस खड़े में ही थी मैं रोज आखर गिनता था पर आज मैं परवार हो गया आजी परवार हो जाईए अरे पहले आप शान्त हो जाईए अजी कैसे शान्त हो जाओ मैं अब मेरा क्या होगा ए बगवार देखे मेरी बास सुनिए अजी वो मोहरे चार साल यहीं तो थे ना के नहीं उनकी इतने दिनों में आपको ज़रुरत नहीं थी मतलब आगे भी उनकी ज़रुरत काम के लिए आपको लगने वाली थी ही नहीं यहां आकर गिंती करने का ही तो काम आप करते थे हैं ना फिर इसके बाद आगे भी आप गिंती करते रहना अरे कल परसों तक आप मोहरों की गिंती करते थे आज से पत्थर गिंते रहना इतना ही अजी फिर क्या जिन मोहरों का आपको गिंती करने के सिवाए कुछ भी लाब नहीं होता था, उनके जाने से क्या फर्क पड़ता है, आज मोरों की जगा पत्तर है, इतना ही, और क्या, दोनों का लाब शून यहीं तो है तुम क्या कह रहे हो, मैं समझ गया हूँ, धन का इस्तमाल सिर्फ जबा करने के लिए नहीं करना चाहिए मेरे पास जो सुरण मोरे थी, उससे सिर्फ तेरा ही नहीं, बलकि गाओं के सारे बच्चे शिक्षा पा सकते थे मुझे मेरे गलती के ऐसास हो चुका है, और उसकी सजा भी मुझे मिल चुकी है, मैं इसके आगे ऐसी गलती नहीं करूँगा सारांज, जादा लोब हानी कारक होता है